जैसा कि सीजन फाइव थ्री ईयर एग्रीमेंट में हमने जियान को उसे पूरा करते हुए देखा, लेकिन युनसेक ने जियान को गामा एम्पायर छोड़ने पर मजबूर कर दिया था, जिस वजह से जियान गामा एम्पायर से बाहर भागने लगा था। वहीं दूसरी तरफ हम जी जूनियर को जियानान एकेडमी के अंदर देखते हैं, जहां पर वो शैडो मास्टर से खबर ले रही थी और उसे जियान के बारे में हर एक चीज पता चल जाती है। जी जूनियर कहती है कि युन लैंगजोन अब गामा एम्पायर में ही रहेगा और जियान वहां से निकलकर बच सकता है। जियान ने बहुत ज्यादा प्रोग्रेस कर ली है और उसकी साइड बड़े-बड़े वॉरियर्स जैसे क्वीन मेडूसा भी हैं। शैडो मास्टर जी जूनियर की बहुत केयर करता है, इसलिए वो कहता है कि जियान तुम्हारी अच्छी चॉइस है, लेकिन अभी भी हमें फैमिली के अंदर उठने वाले सवालों का जवाब देना होगा। जी जूनियर कहती है कि जो कुछ भी हो मैं जियान का वेट करूंगी और उसे पाकर रहूंगी, लेकिन शैडो मास्टर उसे समझाता है कि आपको स्ट्रॉन्ग जल्दी से होना होगा, क्योंकि अगर आप स्ट्रॉन्ग नहीं हुए तो आपको भी पता है कि आपको कितनी बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। वो फिर शैडो मास्टर को एकेडमी के बाहर रहने की सलाह देती है, क्योंकि किसी आउटसाइडर्स का एकेडमी में आना मना है। शैडो मास्टर फिर वहां से चला जाता है। अब फिर जी जूनियर जब वहां से जाने लगती है तो तभी एक लड़का जी जूनियर को नोटिस करके उसका हालचाल पूछने लगता है, क्योंकि वो जी जूनियर में इंटरेस्ट रखता था, लेकिन जी जूनियर को उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए वो वहां से चुपचाप जाने लगती है। अब तभी वहां फिर वहां उसकी ट्यूटर रियोलिन आती है और जी जूनियर उनसे बातें करने चली जाती है। ट्यूटर बताती है कि आधे महीने बाद एकेडमी के अंदर प्रमोशन कंपटीशन है और जो भी टॉप ट्वेंटी में आएगा उसको इंटर कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। हालांकि एडमिशन तो तुम्हें पिछले साल ही मिल जाना चाहिए था, लेकिन तुमने ही अपना नाम कंपटीशन में नहीं लिखवाया। जी जूनियर बहाना बनाते हुए कह देती है कि वो पिछली बार सीनियर्स को देखकर डर गई थी, लेकिन ट्यूटर जी जूनियर का झूठ जान जाती है और कहती है कि तुम ये सब सिर्फ उस लड़के का वेट करने के लिए कर रही हो जिसको तुम पसंद करती हो। वो जियान तो लड़का भी ठीक नहीं है। एडमिशन लेते ही उसने दो साल की हॉलीडेज मांग ली। उसकी वजह से मुझे प्रिंसिपल वगैरह से काफी सुननी पड़ती है। अगर जियान तुम्हारा दोस्त ना होता तो मैं कब की उसे एकेडमी से निकाल चुकी होती। ट्यूटर रियोलिन थोड़ा फनी टाइप की है और ये मजाक में ही बात कर रहे हैं। जी जूनियर कहती है कि जियान इस साल जरूर आ जाएगा और फिर ये दोनों ऐसे ही बात करते हुए वहां से चले जाते हैं। वो लड़का इन्हें जियान की बात करते हुए देख रहा था और उसे जियान से इतनी जलन होने लगती है कि वो अपने पास खड़े पेड़ को गुस्से में ही तोड़ डालता है। इससे हम उसकी शक्ति का भी अंदाजा लगा सकते हैं। जियानान एकेडमी ऐसी वैसी एकेडमी नहीं है। जियानान एकेडमी एक तरह से BTTH की श्रेक एकेडमी है, जिसमें सिर्फ जीनियस एंट्री ले सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम जियान को देखते हैं जो अपने विंग से उड़ता हुआ जा रहा था और फिर तभी उसके टीचर बताते हैं कि ये जगह ब्लैक डोमेन ग्रेट प्लेन्स है और ये ब्लैक हॉर्न डोमेन में जाने का रास्ता है। तुम अपने पर्पल विंग्स का यूज मत करो। ब्लैक हॉर्न डोमेन में कई सारे लुटेरे रहते हैं जो तुमसे बेफालतू में अट्रैक्ट हो सकते हैं। जियान अब अंदर जाने लगता है, लेकिन तभी गेट पर एक आदमी उसे रोकता है और उससे रूड होते हुए एंट्री फीस के रूप में 500 सोने के सिक्के मांगता है। जियान कोई पंगा लेना नहीं चाहता था, इसलिए 500 गोल्ड कॉइन्स देकर वो अंदर चला जाता है। अंदर उसे बहुत अविकसित गांव दिखता है। यहाँ क्योंकि पूरा बाजार लगा हुआ था, इसलिए जियान सबसे पहले इस जगह के मैप को ढूंढने का डिसाइड करता है। जियान पूरे गांव के बाजार में चक्कर लगाता है, लेकिन कहीं भी उसे मैप नहीं मिलता। अब जियान ढूंढ ही रहा होता है कि वो कुछ लुटेरों को एक व्यापारी को लूटते हुए देखता है। लुटेरों ने व्यापारी के सैनिक को मार दिया था और वो व्यापारी के आभूषण ले रहे थे, लेकिन तभी लुटेरे जियान को नोटिस कर लेते हैं। जियान कहता है कि मैंने कुछ नहीं देखा है और मैं जा रहा हूँ, लेकिन तभी वो लुटेरे अब जियान को घेर लेते हैं और वो जियान को लूटने की कोशिश करते हैं, लेकिन जियान अब अपनी तलवार निकालकर उन सभी को अब धोने लगता है। उनके बीच हमें एक आइकॉनिक लेवल की फाइट दिखाई जाती है। जियान अकेले ही उन सभी लुटेरों को कुछ ही देर में हरा देता है और व्यापारी को बचा लेता है। व्यापारी जियान को रोककर उसे धन्यवाद करता है और उसे कहता है कि आप मेरे यहाँ आइए, मैं आपके रुकने और पीने की व्यवस्था कर दूंगा। जियान को रुकना और पीना दोनों ही नहीं था, इसलिए जब वो मना करने लगता है तो व्यापारी कहता है कि मुझे पता है कि आप ब्लैक सील सिटी जा रहे हो। असल में ब्लैक सील सिटी के अंदर एक ऑक्शन ऑर्गेनाइज हुआ है, इसलिए काफी सारे लोग ब्लैक सील सिटी में जाते हैं। ये व्यापारी भी वहीं जा रहा है। व्यापारी जियान को समझाता है कि इस जगह पर कई सारे तूफान आते रहते हैं, इसलिए आप हमारे साथ ब्लैक सील सिटी चलो, हम वहीं जा रहे हैं। याओ लाओ भी जियान को व्यापारी के साथ जाने को कहता है, इसलिए जियान व्यापारी के साथ उसकी गाड़ी में बैठकर जाने लगता है। जियान गाड़ी के अंदर बैठकर मेडिटेट करने लगता है और फिर व्यापारी जियान के पास आकर वो उसे इस जगह का मैप दिखाता है और कहता है कि ये सारी जगह ब्लैक हॉर्न डोमेन है और यहाँ कई शक्तिशाली लोग रहा करते हैं। हमारा कारवां ब्लैक सील सिटी जा रहा है और ये केनान कॉलेज के बिल्कुल बगल में ही है। ये जगह एक बहुत शक्तिशाली शक्ति जिसको एट डोर सेक्ट्स कहते हैं, उन्होंने एस्टेब्लिश की थी। उनके लीडर का नाम युआन यी है और ब्लैक लिस्ट में वो टॉप टेन के अंदर आते हैं। जियान ब्लैक लिस्ट के बारे में पूछता है, जिस पर व्यापारी बताता है कि ब्लैक लिस्ट वो लिस्ट है जिसमें ब्लैक हॉर्न डोमेन के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट लोगों का नाम है। ये लोग काफी कंपटीशन जीतने के बाद इस लिस्ट में आए हैं, इसलिए इस लिस्ट में आना हर किसी के बस की बात नहीं होती है।
जियान अब ब्लैक लिस्ट के टॉप पीपल के बारे में पूछता है कि अब वो कहाँ है। व्यापारी बताता है कि फर्स्ट और सेकंड प्लेस पर जो है उनके बारे में तो कोई नहीं जानता, लेकिन जो थर्ड प्लेस पर है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ऐसा कहते हैं कि वो दो एम्पायर के पीक पर है। वो एल्केमी में भी एक्सपर्ट है, इसलिए उसे एम्परर ऑफ मेडिसिन भी कहते हैं। जियान उसका असली नाम पूछता है, जिस पर वो उसका नाम हैन फेंग बताता है। अब तभी टीचर के रिंग में कोई हलचल होती है और जियान इस हलचल को नोटिस करते हुए जब टीचर से बात करने की कोशिश करता है तो टीचर उसे कुछ नहीं बोलते। अब जियान फिर से व्यापारी से बात करने ही वाला था कि वो ऑक्शन जिसकी तुम बात कर रहे थे। अब तभी फिर वहाँ ब्लैक स्टॉर्म आ जाता है। व्यापारी सभी को आगाह करता है और वो लोग अपनी अपनी गाड़ियों को जमीन में गाड़ने लगते हैं ताकि ये स्टॉर्म उनके सामान को उड़ा ना ले जाए। सभी जगह अफरा तफरी मच जाती है और कई सैनिक तूफान में ही उड़ जाते हैं। अब व्यापारी भी तूफान में उड़ने लगता है, लेकिन तभी जियान अपनी विंग्स को खोलकर उसको बचाने के लिए उड़ता है और उसे पकड़कर सेफ जगह पर उतार देता है। लेकिन तभी जियान एक अजीब चीज नोटिस करता है। उसे अपने टीचर के जैसे ही एक आदमी जो कि स्पिरिट फॉर्म में है वो नजर आता है और वो किसी से बचकर भागने की कोशिश कर रहा था। ये स्पिरिट फॉर्म लेकिन सिर्फ दो लेवल पर ही थी। अब तभी वहाँ एक काले कपड़े पहने बहुत ही ज्यादा भयानक मौत के देवता की तरह दिखने वाला आदमी आता है, जिसके पास एक खतरनाक दरांत है। वो स्पिरिट इसको मारने की कोशिश करती है और अपनी सारी पावर्स का इस्तेमाल करती है, लेकिन ब्लैक मिस्टीरियस मैन उस अटैक को आसानी से रोक देता है और उस पर हमला करने लगता है। उनके बीच की फाइट ऐसी लग रही थी मानो दो देवता आपस में युद्ध कर रहे हों, लेकिन at last mysterious black man उसे अपने दरांत से पकड़ लेता है और उसे बेरहमी के साथ भस्म करने लगता है और कहता है कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि तुम अपनी लाइफ में कितने शक्तिशाली थे, लेकिन जब से तुम सोल बने हो तुम मेरे सोम टेम्पल के सिर्फ एक शिकार हो। ये कहकर वो बेरहमी से उसकी सोल को एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर वहां से जाने लगता है। लेकिन तभी वो जियान को उसको देखते हुए नोटिस कर लेता है। जियान भी उसको देखकर डर जाता है, इसलिए वो अपनी तलवार को निकाल लेता है। मिस्टीरियस मैन अपनी शक्ति से देखता है कि पत्थर के पीछे सिर्फ इंसान है, कोई सोल बॉडी नहीं है, इसलिए वो वहां से चला जाता है। डरा हुआ जियान फिर से जब पीछे मुड़कर देखता है तो वो जा चुका था। जियान अपने टीचर से पूछता है कि आखिर ये कौन था, लेकिन उसके टीचर फिर से उसे कुछ नहीं कहते। जियान व्यापारी को फिर से उसकी गाड़ी में बैठा देता है। व्यापारी अब सो रहा था और जियान अब समझ जाता है कि ये अब पूरे रास्ते खराटे मारते हुए सोते हुए जाएगा। लेकिन जो उसने कल रात को वो ब्लैक मिस्टीरियस मैन देखा, आखिर वो कौन था, आखिर वो क्यों आया था और टीचर ने अभी तक उसके बारे में एक शब्द भी क्यों नहीं कहा है। वो ये सब सोच ही रहा था कि तभी टीचर कहते हैं कि तुम ये मत सोचना कि उन लोगों के पास कोई टेंटिकल्स हैं।
वो लोग अब गामा एम्पायर में भी आ गए हैं। जियान अपने टीचर को बोलता हुआ देखकर काफी खुश होता है और पूछता है कि आखिर वो किस तरह के लोग थे, मैंने तो ऐसे लोगों को पहले कभी नहीं देखा। अब टीचर उसे बताना शुरू करते हैं कि अभी ऐसी बहुत सारी चीजें थी जो मैंने तुम्हें बताने का तब सोचा था जब तुम स्ट्रांग हो जाओ, लेकिन शायद अब वक्त आ गया है तुम्हें अपनी सच्चाई बताने का। और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है। जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि जियान टीचर से बात कर रहा था और टीचर ने कहा था कि अभी बहुत कुछ ऐसा है जो मैं तुम्हें बताने की तब सोच रहा था जब तुम स्ट्रांग हो जाओ, लेकिन अब शायद यही समय है तुम्हें बताने का, क्योंकि उन्होंने मुझे ढूंढ लिया है। मेरा जो ओरिजिनल प्लान था वो अब तबाह हो चुका है, क्योंकि जो शक्ति उनके पीछे है वो बहुत ज्यादा बड़ी है, युनलिन सेक्ट से बहुत ज्यादा बड़ी। उस शक्ति के बारे में मैं भी कुछ नहीं कर सकता हूँ। क्या तुम श्योर हो कि तुम उसके बारे में जानना चाहते हो? जियान हैरान हो जाता है और कुछ सोचने के बाद कहता है कि मैं आपका डिसाइपल हूँ और सामने कितनी भी बड़ी ताकत हो मैं आपके लिए जरूर लड़ूंगा। याओ शैन बताता है कि ये पूरा डॉगी मेनलैंड बहुत सारे पावरफुल लोगों से भरा हुआ है, जिस वजह से उन लोगों के आसपास एक बहुत बड़ी शक्ति क्रिएट हो जाती है। सोल टेम्पल उन्हीं शक्तियों में से एक है। उस टेम्पल के अंदर कई सारे पावरफुल और मिस्टीरियस लोग रहा करते हैं। उनके पास ऐसी स्किल्स भी हैं जिससे वो मेरी जैसे स्पिरिट्स को देख और पकड़ सकते हैं। वो लोग मेरे को भी पकड़ लेते, लेकिन मैं लकी था कि मैं इस ब्लैक रिंग जो कि वॉर्म सोल्स और स्पिरिट से बनी है इसमें छुप गया। मैं उस दिन तो बच गया, लेकिन वो लोग मुझे ढूंढ ही लेंगे, इसलिए मुझे अब जल्द से जल्द अपनी बॉडी बनानी होगी और फिर से जिंदा होना होगा। जियान बहुत टेंशन में आ जाता है, लेकिन वो अपने टीचर को यकीन दिलाता है कि वो फॉलिंग हार्ट फ्लेम जल्द से जल्द ढूंढ लेगा, जिससे वो टीचर की बॉडी बना पाएगा। टीचर कहता है कि अब सब तुम पर निर्भर करता है। जियान फिर याद करता है कि कैसे उन लोगों ने टीनेज स्पिरिट को बेरहमी से मार डाला था। वो अपने टीचर के साथ ऐसा नहीं होने दे सकता है, इसलिए अब उसे स्ट्रांग होना ही होगा, उसे पार बढ़ानी ही होगी। अब फिर चलते चलते वो अपनी जगह पर पहुंच जाते हैं और जियान नीचे उतरकर जब देखता है तो उसे ब्लड सेट के लोग आते हुए दिखाई देते हैं, जो बहुत रूथलेस तरीके से एरोगेंसी के साथ आगे बढ़े जा रहे थे। अब जियान भी ब्लैक सील सिटी के अंदर जाने लगता है, जहां कोई नियम कानून नहीं है। यहाँ पर हर जगह केओस और डिसऑर्डर मचा हुआ होता है। अगर आप ताकतवर हो तभी आप यहाँ जिंदा रह सकते हो। यहाँ पावरफुल लोग profit के लिए आते हैं और उनके अंदर मोरालिटी नाम की कोई चीज नहीं होती है। यहाँ कई सारी ऐसी स्किल्स भी हैं जिसे हर कोई पाना चाहता है, जिस वजह से यहाँ हर कोई आना चाहता है। अब जियान और व्यापारी फाइनली यहाँ आ चुके हैं और जियान को यहाँ एक बहुत बड़ी फार्मेसी के बारे में पता चलता है, जहाँ हर तरह की खास खास हर्ब्स मिलेंगी, लेकिन उस जगह की प्राइस बहुत ज्यादा थी, इसलिए जियान को निराश होकर लौटना पड़ता है। फिर याओ लाओ जियान को याद दिलाता है कि जियान ग्रीन स्पिरिट पिल बनाकर उन्हें बेचकर बहुत सारे गोल्ड कॉइन्स ले सकता है, इसलिए जियान तीन बॉटल ग्रीन स्पिरिट पिल के बना लेता है।
जियान अब ऑक्शन हाउस के अंदर इन्हें बेचने चला जाता है। अब टीचर जियान को बताता है कि उसे फॉलिंग हार्ट्स फ्लेम बनाने के लिए हर्ब्स तो मिल जाएंगी, लेकिन टेंशन लेने वाली बात यह है कि तुम्हें वो क्रिएट करने के लिए अलग-अलग पिल्स बनानी होंगी। अब फिर वो और भी तरह की बातें करते हैं और फिर फाइनली ऑक्शन हाउस में पहुंच जाते हैं। ये auction house eight door sect के द्वारा होस्ट किया जाता है। वो ही यहाँ के इंचार्ज हैं, इसलिए तुम जब अंदर जाओ तो तुम्हें सावधान रहना होगा। जियान ऑक्शन हाउस के बाहर बॉडीगार्ड देखता है जो कि दो मास्टर थे और काफी स्ट्रॉन्ग थे। और फिर तभी ब्लड सेक्ट का चीफ आ जाता है। ब्लड सेक्ट और एट डोर सेक्ट के बीच दुश्मनी है, इसलिए ब्लड सेक्ट के लोगों को इधर आता हुआ देख सभी हैरान थे। इसके डैड ब्लैक लिस्ट में पांचवें नंबर पर है और blood sect eight door sect से भी ज्यादा पावरफुल है। अब ब्लड सेक्ट के सैनिक इतने बुरे थे कि वो चीफ के लिए रास्ता बनाने के लिए लोगों को धक्का मार रहे थे और इसी धक्का मुक्की में एक लड़की वहाँ चीफ के सामने गिर जाती है। लड़की उनसे बहुत माफी मांगती है, लेकिन इविल चीफ अपने सैनिकों को इशारा दे देता है और वो सैनिक लड़की को पीछे गली में ले जाकर मार डालता है। ये देखकर जियान समझ जाता है कि ब्लड सेक्ट कितनी ज्यादा बुरी है। जियान ऑक्शन हाउस के अंदर जाकर उसकी सुंदरता देखकर हैरान हो जाता है, क्योंकि ये ऑक्शन हाउस यावी के ऑक्शन हाउस से भी ज्यादा बड़ा था। जियान घूमता घूमता एक बहुत अमीर सौदागर के पास जाता है और उसे कहता है कि मेरे पास कुछ ऐसा है जिसे तुम अपने ऑक्शन में उतारना चाहोगे। वो सौदागर कहता है कि अगर वो चीज एक लाख सोने के सिक्कों से कम है तो मेरा टाइम वेस्ट मत करना। जियान उसे वो तीन बॉटल दिखाता है जो उसने बनाई थी। सौदागर पहली दो बॉटल को सूंघता है और कहता है कि ये तो काफी अच्छी हैं, लेकिन यहाँ और भी ऐसी चीजें हैं जो तुम्हारी इन बॉटल्स को सरपास कर सकती हैं, इसलिए तुम्हें कुछ पैसे मिल जाएंगे। लेकिन जियान फिर उसे तीसरी बॉटल चेक करने को कहता है और खुश होते हुए उठाता है और कहता है कि ये तो three grade green spirit pill है। इसको लेने के बाद न सिर्फ कल्टीवेशन का बैरियर टूट जाता है बल्कि ये सोल पावर को भी थ्री स्टार बढ़ा देता है। इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होते और ये तो बहुत अनमोल खजाना है। जियान को फिर वो बहुत इज्जत के साथ बैठाता है और उसे पीने के लिए चाय देता है और सोचता है कि इसने three grain green spirit pill बना डाली है। ऐसे महान pill maker black horn domain में तो नहीं मिलते हैं, शायद मुझे इन्हें मास्टर से मिलवाना चाहिए। वो जरूर इस पिल मेकर में इंटरेस्ट लेंगे। वो इन सभी के इसे दस लाख सोने के सिक्के दे देता है। जियान फिर ऑक्शन अटेंड करता है जहां पर ब्लड सेक्ट के साथ साथ बाकी पावरफुल क्लैंस भी थे। ब्लड सेक्ट का चीफ जब फिर से जियान को देखता है तो अपने सेनापति से कहता है कि मुझे इस लड़के में कुछ अलग लग रहा है, इसको देखकर ना जाने क्यों मुझे ये इरिटेशन साउंड करता है।
सेनापति कहता है कि मैं इस लड़के के अंदर कुछ एक्सट्रीम फायर्स नोटिस कर सकता हूँ। इस लेवल की फ्लेम ब्लैक हॉर्न में तो नहीं है, जरूर ये कोई आउटसाइडर है जिसके पास बहुत खास फ्लेम्स हैं। चीफ कहता है कि अगर ऐसा है तो हमें इसको अपने पापा के पास ले जाना चाहिए। और फिर ऑक्शन शुरू होता है, जहां एट डोर सेक्ट का होस्ट आकर सबसे पहले उन्हें जियान की दो पिल्स, जिनका नाम two grain green spirit pill है, वो दिखाता है और इन पिल्स का स्टार्टिंग प्राइस वो थ्री लाख रखता है। लोग अब बोली लगाना शुरू करते हैं और बोली लगते लगते चार लाख तक पहुंच जाती है। फिर तभी ब्लड सेक्ट चार लाख पचास हजार की बोली लगाकर इसको अपने साइड करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी ब्लैक स्कल टॉम सिक्स लाख की बोली लगा देता है। गुस्से में ब्लड सेक्ट भी जब अपनी बोली बढ़ाता है तो बदले में वो और भी बढ़ा देता है और फिर लास्ट में ब्लैक स्कल टॉम का चीफ ही इसको दस लाख में अपनी बनाने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन तभी ब्लड सेक्ट के सेनापति पंद्रह लाख की बोली लगा देता है। असल में ब्लैक स्कल टॉम ने सेनापति को हिप्नोटाइज कर दिया था और सेनापति भी इस बोली के बाद कुछ समझ नहीं पाता और बेफालतू में ब्लड सेक्ट को उन पिल्स के पंद्रह लाख सोने के सिक्के देने पड़ जाते हैं। और फिर जियान की ही तीसरी पिल, जो कि थ्री ग्रेन स्पिरिट पिल है, वो रखी जाती है और इसकी बोली सात लाख से शुरू होती है। अब बोली लगना शुरू होती है और लगते लगते ये बोली पंद्रह लाख पर पहुंच जाती है और हेवन स्नेक सेक्ट की चीफ इसे खरीद लेती है। जियान हेवन स्नेक सेक्ट का नाम सुनकर सोच में पड़ जाता है और उसे याद आता है कि वो एक बार हेवन स्नेक सेक्ट से लड़ा था। अगर आप भूल गए हो तो मैं बता दूं कि ये वो ही है जो जियान को बीस माउंटेन में सीजन वन के अंदर मिली थी। जियान ने इसे मूली से बचाया था। वो लड़की शुरू से ही एक मिस्ट्री थी और जियान अब उस लड़की को यहाँ देख रहा है। ये दोनों उस वक्त काफी अच्छे दोस्त थे और ये लड़की तो जियान को पसंद भी करती थी। जियान का इसे मिलने का मन करने लगता है, लेकिन ऑक्शन के बाद ब्लड सेक्ट ये देखकर गुस्सा हो जाता है और डिसाइड करता है कि ऑक्शन के बाद अपने आदमियों को भेजकर वो इस लड़की से ये छीन लेगा। अब होस्ट अगला आइटम दिखाता है और कहता है कि हमें नहीं पता कि ये क्या है, लेकिन इसकी कीमत हम एक लाख से शुरू करते हैं। जियान इसको देखकर हैरान हो जाता है क्योंकि ये पूरे लोटस डेमन फायर तक पहुंचने का मैप है। कोई भी इसे खरीदना नहीं चाहता है, लेकिन जियान आगे बढ़कर इसकी बोली एक लाख दस हजार की लगा देता है। इसको देखा देख ब्लड सेक्ट दो लाख देकर इसको अपने नाम कर लेता है। टीचर जियान को समझाता है कि ये ब्लड सेक्ट वाले जब भी इस मैप को नहीं समझ पाएंगे, इसलिए हम कोई ना कोई तरीका इसको हासिल करने का ढूंढ ही लेंगे। अब फिर ऐसे करते करते कई सारी बोली लगाई जाती हैं, जहां जियान फाइनली अपने लिए जियोसेंट्रिक फायर जी का एक बॉक्स अपने नाम कर लेता है। इससे जियान अर्थ स्पिरिट पिल बना सकता है। अब फिर अगले ऑक्शन में ब्लैक स्कल टॉम सबसे ज्यादा पैसा 10 मिलियन देकर अर्थ लेवल दो स्किल 3000 थंडर को अपने नाम कर लेता है। अब फिर लास्ट आइटम रखा जाता है और इस आइटम को रखने से पहले वहाँ बहुत सारे बॉडीगार्ड्स बुला लिए जाते हैं।
वहाँ उस आइटम के आसपास काफी सारी शील्ड्स भी लगा देते हैं और याओ लाओ को कुछ हिडन ऑरा होने का अनुभव होने लगता है और कुछ का ऑरा तो इतना स्ट्रॉन्ग था कि वो आइस एम्परर जितनी ताकतवर है। जरूर ये एट डोर सेट के मास्टर होंगे। जियान सोच में पड़ जाता है कि ऐसा क्या खजाना है जिसको देखने के लिए एट डोर सेट के मास्टर खुद आए हैं और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है। जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि जियान ऑक्शन हाउस में था और अब इतनी बड़ी बोली लगने वाली थी और वो डिब्बा खुल जाता है। जियान आपस की चिलिंग को देखकर समझ जाता है कि ये चिल्स ऑफ हीलिंग है और ये फ्लेम सेवेंथ लेवल पर है। उसका टीचर बताता है कि पैंसी को रिफाइन करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है और जब वो रिफाइन हो जाता है तो हेवन और अर्थ के विजन्स आते हैं। यहाँ हर कोई ग्रैंड मास्टर है और हर कोई इसे लेना चाहेगा ताकि वो इसकी मदद से पैंसी को आसानी से रिफाइन कर सके। डिब्बे के खुलते ही उसमें से पिल निकलती है और उसकी तरफ सब आकर्षित हो जाते हैं। इस पिल का नाम ये नैन यांग जुआन लॉन्ग डैन है। टीचर को कुछ होने लगता है एंड जियान जब उनसे उनके बारे में पूछता है तो वो उसे जब ये कहते हैं कि ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा। सभी लोग इस पिल को देखकर हैरान थे, लेकिन नॉर्मल लोगों के पास तो इसको खरीदने के पैसे नहीं थे, इसलिए वो निराश बैठे थे। होस्ट बताता है कि एक ड्रैगन मास्टर जिसको मरे हुए अभी सात दिन भी नहीं हुए हैं, उसमें से ये पिल बनाई गई है। होस्ट बताता है कि ये नैनयांग ना सिर्फ लोगों की एबिलिटी बढ़ाता है बल्कि और भी बहुत कुछ करता है। वो फिर एक एग्जॉल्टेड मैन के बारे में बताता है जो बहुत स्ट्रांग है। वो पहले सभी से हार जाया करता था और बुरी तरह घायल भी हो गया था, लेकिन जब उसने येन एंड यांग को हासिल कर लिया तो उसने डैन ऑफ डेथ को क्रिएट कर लिया और क्विन सॉन्ग को मौत के घाट उतार दिया और उसे ऐसा करने में सिर्फ सात साल लगे। ब्लड सेट का चीफ समझ जाता है कि अब उसे इसे ही हासिल करना है। होस्ट बताता है कि इसको हासिल करने के लिए सिर्फ आपके पास पैसे ही नहीं होने चाहिए। जो भी इसको प्राप्त करेगा उसे दो चीज करनी होंगी। स्नेक सेट की चीफ कहती है कि इसको तो मैं ही लूंगी। ब्लैक स्कल टॉम भी इसको लेना चाहता है। होस्ट कहता है कि जो सबसे ज्यादा पैसे देगा ये बिल उसकी हो जाएगी, लेकिन उसकी आइडेंटिटी स्ट्रेंथ भी वीक नहीं होनी चाहिए। टीचर कहता है कि अब यहाँ कुछ सही नहीं होने वाला है क्योंकि अब यहाँ लड़ाई होगी और उस लड़ाई में हम हिस्सा नहीं ले सकते हैं, इसलिए अब यहाँ से चलने में ही हमारी भलाई है। जियान खड़ा होकर वहां से जाने लगता है और फिर रास्ते में उसे याओ रॉक मिलता है जो उसके ऑक्शन में लगाई गई बोली के पैसे उसे देता है। जियान के पास नौ लाख तीस हजार डॉलर आ जाते हैं। जियान अब उनको ग्रीट करके वहां से चला जाता है, लेकिन जाते जाते याओ रॉक उसे एक ऑफर देता है और कहता है कि हमारी फैमिली के हेड आपके काम से इम्प्रेस हैं और अगर आप हमारे हेड से मिलो तो हमें खुशी होगी। जियान उनको पोलाइटली मना करते हुए कहता है कि उसके पास अभी थोड़ा काम है और फिर वहां से चला जाता है। अब याओ रॉक अपने हेड के पास जाता है और कहता है कि इसने एक साथ दो ग्रीन स्पिरिट एक्सेलियर क्रिएट कर लिए हैं।
जरूर ये कोई महान एल्केमिस्ट है, हमें इसका पीछा करके इसके बारे में जानना ही होगा। अगर हमें इसके जैसे महान एल्केमिस्ट मिल जाते हैं तो हमारी फैमिली फिर से ब्लैक लिस्ट में आ जाएगी। अब फिर हेड उसको यिन एंड यांग को सावधानी से टेक ओवर करवाने को कहता है। अब जियान जब वापस जा रहा था तो वो नोटिस करता है कि कुछ लोग उसका पीछा कर रहे हैं, लेकिन जियान को जब ये बात पता चलती है तो वो उनको चकमा देकर उनकी आंखों से ओझल हो जाता है। और फिर टीचर कहता है कि हमें अगर वो हासिल करना है तो हमें उसे पहले पकड़ना होगा और इसके लिए सिर्फ सही मौके का इंतजार करना है। स्कम का पीस हमें जरूर प्राप्त हो जाएगा। वहीं यिन एंड यांग स्नेक सेक्ट को प्राप्त हो जाता है और स्नेक सेक्ट बॉडीगार्ड्स के साथ वापस अपने सेक्ट में जाने लगती है, लेकिन वो बहुत ज्यादा सावधानी से आगे बढ़ रही है क्योंकि उसके पास बहुत बहुमूल्य खजाना है। वो अपने बॉडीगार्ड्स को अलर्ट कर देती है, लेकिन कई सारे बैट्स उन पर नजर रखे हुए हैं। स्नेक सेक्ट भाग भाग कर अपने सेक्ट में जा रहे हैं, लेकिन तभी अचानक उन्हें कुछ होने का अनुभव होता है और चीफ अपने स्नेक को उनके पीछे भेजती है। तो वहाँ ब्लड सेक्ट का सेनापति था और अब उनके बीच फाइट होने लगती है। उनके ऊपर कई सारे तीर चलाए जाती हैं। उनके बीच फिर बहुत ज्यादा आइकॉनिक लेवल की फाइट होती है। जैसे हमने फाइट जियामा एम्पायर के अंदर देखी थी, ये वैसी वाली फाइट नहीं है। उनके पास कुछ डिवाइन एबिलिटीज और फ्लेम्स हैं जिनका ये यूज करते हैं। ब्लड सेक्ट का सेनापति उसे यिन एंड यांग के बदले उनकी जान बख्शने को कहता है, लेकिन वो नहीं मानती और दोनों में फाइट शुरू हो जाती है। ब्लड सेक्ट बहुत ज्यादा शक्तिशाली था और ब्लड सेक्ट के लोग स्नेक सेक्ट के सैनिकों को बहुत बेरहमी से खत्म कर रहे थे। स्नेक सेक्ट की चीफ को छोड़कर स्नेक सेक्ट के सभी लोग अब घायल हो चुके हैं और सेनापति फिर से चीफ से पूछता है कि अभी भी टाइम है, अपनी जान तुम बचा सकती हो। चीफ उसकी नहीं सुनती और वो अपनी तलवार लेकर सेनापति पर हमला कर देती है। वहीं जियान भी इधर ही आ रहा था और टीचर बताता है कि मुझे अपने आगे कई सारे ताकतवर लोगों के होने का एहसास हो रहा है। स्नेक सेक्ट की चीफ काफी ज्यादा स्ट्रांग है और वो ब्लड सेक्ट के सैनिकों को एक ही बार और वो ब्लड सेक्ट के सैनिकों को एक ही बार में मारते हुए आगे सेनापति की तरफ बढ़ रही है, लेकिन सेनापति भी अपनी डिफेंस टेक्निक का यूज करके उससे बचता है और दोनों की पार आपस में क्लैश करने लगती हैं। लेकिन एट द एंड सेनापति हार जाता है, लेकिन तभी वहाँ बहुत सारे बैट्स आ जाते हैं और चीफ पर हमला कर देते हैं और फिर सेनापति भी खड़ा होकर अपना सीक्रेट अटैक यूज करके उसके ही मरे हुए सैनिकों का खून लेकर चीफ पर हमला कर देता है और चीफ बुरी तरह घायल हो जाती है। ये देखकर चीफ काफी हैरान है और पूछती है कि आखिर तुम चीज क्या हो।
सेनापति कहता है कि हमें यिन एंड यांग ज्वांग लॉन्ग सौंप दो, हम तुम्हें छोड़ देंगे। जियान उन्हें छुपकर देख रहा था और उसके टीचर कहते हैं कि बस मेरे ऑरा के साथ अपनी ब्रीदिंग को मैच करो, इससे वो तुम्हारे ऑरा को नहीं देख पाएगा। अब वहाँ ब्लड सेक्ट का चीफ आता है और कहता है कि अब जरूर मेरे फादर मुझसे खुश हो जाएंगे। स्नेक सेक्ट उसे अपने पास आने से रोकती है और बॉक्स को लेकर कहती है कि अगर तुम आगे बढ़े तो मैं इसको तबाह कर दूंगी, इसे ना ये तुम्हारा हो पाएगा ना मेरा। सेनापति उसे कहता है कि तुम ऐसा नहीं करोगी। स्नेक सेक्ट ऐसा करने लगती है, लेकिन तभी सेनापति स्पीड में उसके पास जाकर उसके हाथ पर वार कर देता है और उससे वो बॉक्स छीन लेता है। स्नेक सेक्ट को काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वो गुस्से में आगे बढ़कर सेनापति पर हमला करने चली जाती है। ब्लड सेक्ट के बाकी लोग सेनापति को स्नेक से लड़ते हुए छोड़कर वहां से आगे बढ़ जाते हैं और अपने ब्लड सेक्ट में जाने लगते हैं। टीचर कहते हैं कि तुम्हें सिर्फ ब्लड सेक्ट का पीछा करते हुए राइट मोमेंट का इंतजार करना है। जियान स्नेक को देखता है, लेकिन टीचर समझ जाते हैं कि तुम इसको मदद नहीं कर सकते हो क्योंकि हमारे पास इतनी स्ट्रेंथ नहीं है। अब ब्लड सेक्ट के लोग आगे बढ़ ही रहे थे कि तभी उन्हें एक सैनिक बताता है कि ब्लैक स्कल टॉम आगे है और वो शायद अपने सेक्ट जा रहे हैं। ब्लड सेक्ट का ईविल चीफ समझ जाता है कि उसे अपने पापा को खुश करने के लिए ब्लैक स्कल टॉम का जो 3000 थंडरस्टॉर्म है उसे छीन लेना चाहिए। सैनिक बताता है कि ब्लैक स्कल टॉम के अंदर अभी वो टोटल 6 लोग हैं, जिसमें से 2 माइटी स्पिरिट के हैं और बाकी के सिर्फ बॉडीगार्ड्स हैं। अब ब्लड सेक्ट फिर अपना मोर्चा ब्लैक स्कल टॉम की तरफ मोड़ लेती है, लेकिन तभी एक एल्डर उसे कहता है कि हमारा primary goal yin and yang को सेक्ट में सेफली पहुंचाने का है और हमें उससे भटकना नहीं चाहिए। लेकिन चीफ एल्डर्स को धमकाते हुए कहता है कि क्या तुम लड़ने से डर रहे हो। वो फिर सभी लोग ब्लैक स्कल टॉम की तरफ आगे बढ़ जाते हैं। टीचर जियान को समझाते हैं कि उन दोनों की लड़ाई में हमें फायदा हो सकता है, इसलिए तुम्हें जल्दी से उनका पीछा कंटिन्यू करना चाहिए। और फिर हम ब्लड सेक्ट को ब्लैक स्कल टॉम से लड़ते हुए देखते हैं और ब्लड सेक्ट बेरहमी के साथ ब्लैक स्कल टॉम को हाथ पैर ब्लैक स्कल टॉम को हाथ पैर से कुचल कुचल कर दर्द से भरी मौत दे रही थी। लेकिन ब्लैक स्कल टॉम का चीफ जान बचाकर वहां से जब भागने की कोशिश करने लगता है तो एल्डर उसको पकड़ लेता है। वो कहता है कि अगर तुमने मुझे मार दिया तो मेरी क्लैन इसका बदला जरूर लेगी। एल्डर कहता है कि लेकिन उन्हें बताएगा कौन कि हमने तुम्हें मारा है। ब्लड सेक्ट उसे मारकर 3000 स्टॉर्म हासिल कर लेती है, लेकिन तभी चीफ जियान को नोटिस कर लेता है जो झाड़ियों में छुपा हुआ था और उस पर अपना चाकू फेंक देता है। जियान उनके सामने आता है, जिस पर ब्लड सेक्ट कहता है कि अब तुम्हारी बारी है। जियान कहता है कि तुमने मेरे बारे में सच जान ही लिया। अब फिर इसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।